आज बहुत अची रेसिपी लेकर आएं मटन के पाई वो इसलिए के सीजन भी आ गया है और थोड़ा बहुत जो है वो कराची में भी अच्छा वैदर हो गया है इस तरह का कि खा सकता है और यह थोड़े से हैवी भी नहीं होते मटन के पाई बहुत लाइट होते हैं और लोग पसंद भी करते हैं ठीक है तो यह मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ बहुत इजी है यह आलमोस्ट जो है यह मेरे पास जो है वो आर्ट होंगे ठीक है पाई आर्ट होंगे और इसमें किस तरह से यह बन रहा है बहुत इजी है बस मैं आपको बता रही हूँ और यह इसको क एक यह प्रोसेस है वह बाद में हैं तो खोरी इसमें जितने जो पाये बक्रे कर रोगा टाल गया अब यह एशी इसकी यह उत्मी बरेगी यह कोखोगा अलमोस्ट थू आर्ट से लिए ठीक है यह अनिया देखें रफ्ली सी चॉप की यह पुड़ा सा गरब मसाला ऐसी और यह तेज़ पत्त, यह डाल दिया, और फिर हमने इसमें थोड़े से लाइट से स्पाइस डालने है, सॉल डाल दिया, और रेड चिली पाउडर है, और थोड़ा सा यह इसमें जो है वो वन टी स्पून सॉंट गाल दी, अब यह कोक तुल्पा, यह इसके यकनी बनेगी और यह अब यह कोक होने जा रहा है, अलमोस्ट टू आर्ट्स के लिए, टू आर्ट्स के लिए, इसके यकनी पूरी रिडी होगी, आप्तर दैट फिर मैं बताऊंगी किस तरह से मैं इसको रिडी करूगी, राइट? इसके, बनेगान है, जो पूरत है, डीम राइट ना – लगव ना आ जाती आदा खृमंद एक सप्रिट्स अपर्यमा ले पğसचलों कर लिए को भी तो ततर दो के मैं वाओ नाया है, ओक है लघरा है, तो चईल्डन होटाई सब्सक्राइट दी, और इसमें डही डालना है हमने क्योंके यह टेस्ट आता है और बहुत अच्छा इसका टेस्ट कर देता है यह ग्रेवी का तो यह आलमोस्ट वा जो है वह समें दही अग्ड हो जाएगी अज़ा यह सारी चीजें ग्राइन होंगी इसी में जितने इसमें जितने स्पाइसे और एकर दोगी इसमें हलदी पावबर है वन टेबल स्पून है टिक है और सारी चीजें आपके सामने में डाल रही हूं एक रही हूं यह बेक लीचेगा तेज़ बता है अकॉर्डिंग तु टेस्ट आपने इसमें पाइसे डालने ज्यादा अगर न आपने एक होता है ना जो नहारे वगयर मिर्चे डालता है। बहुत रहुत बालेड़ है कश्मीरी मिर्च म clinics we nice यह एक आम सी जो होती है जो डेली यूज होती है वह वाली मिर्चे है और वन टेबिल स्पॉन साला जो आपके पास अल्रेडिए है आपको बताया हुआ भी है ठीके आट यह है इसमें सॉफ है जीरा है और साबी दनिया है और बादियान के जो फलार होते हैं वो है पाउडर यह पूरा हम अट प्रूमाल जो से यह सारा इसकी जो टेस्ट इन हेंछा इन्हारी गाउर आर तेस्ट होता है बहुन स्टीकत, अभ यह सारे मैं इसको गुराइगी ,जिंड देनारियर से들ो फाई कुझ में उसको बेडा Eachvida कैई इस अपिर मसाला का पेस्ट नाया था ऊपर आप कर तो आप एक। नाया वह विवर है का उया प्तूनoplолж जाओ निया जब्सटी जब आप बचुति नहीं रहेत हो था इस तरह सरें आप इसमें एट करना चाहों तो कर सकते हो क्योंकि बच्चे जहाँ होते हैं तो पिर उनको नीड होती है। जाला नहीं घमें घमें थोड़ा सा मुखते हैं हैं। मैं भूण बहुत को तो बिल्कुल जाएगा धाया थाइगा एट और यह चाहा है। ठीक है बिल्कुल पकेगा ये टू आर्ट्स के लिए लाइट फ्लेम पे आपने इसको कोख करना है बहुत ही हाई फ्लेम पे नहीं करना राइट अच्छा जब ये कोख हो जाएगा फिर मैं अच्छा ये इसमें एड कर दूगी ये पूरा जो मैंने आपको बताया ना ग्रेव हो गया हमारा सतना सर्फ होगा ये मैं प्लैट्रायरेस का जो पूरा होता है ग्रीन चिली ज एंड कोरियंडर एंड चिंजर ठीक है ये आपने इसमें इसमें तरह टाला और ये इसमें गरम मसाला है और थोड़ा सा चाट मसाला से ऐसे आप श्प्रिंकल कर लाइग और ये न बनाएं और ये पूरा आपका मील है इसको जरूर ट्राइ कीजेगा मुझे फीडबैक दीजेगा बहुत जबर्दस ये रेसिपी है और इन्शाला फिर नेक्स्ट वीडियो के लिए फिर आती हूं फिर नेक्स्ट वीडियो पे और जब तक के लिए टेक कियर एंड लाइब बनाएं पराणियो के में पमีक्स्ट वीडियो के लिए रिए आती है मैं फिर लेक्सट कर दो दो वीडियो वीडियो के लिए आती है झाल झाल